हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में आज हम जानेंगे जो आप देखते हैं आइटम क्रिएट करते समय rate A, rate B, rate C, तो दोस्तों ये कैसे कैसे आप यूज कर सकते हैं बिलिंग के टाइम पे, आइटम के टाइम पे, पार्टी के टाइम पे। तो मल्टीपल प्लेसेस है, तो आप कैसे उसका यूज कर सकते हैं, तो इस वीडियो में इस बार हम कंप्लीट जानेंगे। पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें आपको ये बताया था डिफॉल्ट रेट कैसे करना है आपको, लेकिन इस वीडियो में हम कंप्लीट जानेंगे। चाहे आप पर एंट्री के बेस पे करना चाहते हो, चाहे आप Partywise करना चाहते हो, चाहे आप Billwise करना चाहते हो कि जब भी बिल बने तो मेरे से रेट पूछ ले पहले, या फिर Partywise रेट पूछे, या फिर जब भी मैं आइटम पे एंट्री करूं तो एंट्री के टाइम पे रेट पूछे, क्योंकि एक ही बिल में मैं रेट ए भी देना चाहता हूं, बी भी देना चाहता हूं, सी भी देना चाहता हूं। तो ये कंप्लीट इस वीडियो में हम जानने वाले हैं दोस्तों। तो वीडियो में बने रहें और ध्यान से देखें इस सेटअप को, जो भी मैं इसमें आपको बताऊंगा और जो भी आपको नीड है उसके अकॉर्डिंग आप उसको यूज कर सकते हैं। अगर दोस्तों चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें चैनल को, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारी आती रहती है। अगर कोई services चाहिए आपको दोस्तों या बाय करना है सॉफ्टवेयर तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अभी इसमें मैंने कुछ भी ऐसा सेटअप नहीं किया है। आपने जो भी कंपनी क्रिएट करी होगी, चाहे आपका सुपरमार्केट, फार्मा या नॉर्मल या मैन्युफैक्चरिंग, कुछ भी आपने क्रिएट किया है, ये सभी में इसी तरीके से वर्क करेगा। सबसे पहले मैं आपको आइटम दिखा देता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे आइटम बनाया हुआ है और यहाँ पे ये जो रॉ मटेरियल जो मैंने एक आइटम क्रिएट किया हुआ है, आप देखेंगे तो यहाँ पे जो देख पा रहे हैं आप रेट ए, जैसे कि नीचे की साइड मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ, ये आप देख पा रहे होंगे rate A, rate B, rate C, इस तरीके से ये सारे रेट्स हैं। तो इनको आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं, तो पहले तो आपको रेट डाल के रखना है यहाँ पे। जैसे कि मैंने रेट ए पाँच रुपए का रख दिया और रेट बी इसका छः का है और रेट सी जो है इसका सात का है। तो अब ये कैसे कैसे आपको जो है ऑप्शंस चाहिए। सबसे पहले तो जैसे ही मैं बिल होलसेल पे एंटर करता हूँ और एंटर करता हूँ, सबसे पहला ऑप्शन तो इसमें ये है कि आप इसको Partywise सेट कर सकते हैं। देखिए जैसे कि मैंने यहाँ पे ये अपनी सेल पार्टी बना रखी है एस एस ट्रेडर, मैं चाहता हूँ इसको कि रेट बी इसको जाए, तो इस पे मैं एफ थ्री बटन प्रेस करके और यहाँ पे अदर डिटेल पे एंटर करूंगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल्स रेट, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये जो आप देख पा रहे हैं सेल्स रेट अभी बाय डिफॉल्ट ए हो रखा है, सभी के लिए बाय डिफॉल्ट ए रहता है। अब मैं चाहता हूं कि इसका बी रहे और उसके बाद कंट्रोल डब्ल्यू कर दें और एक बार एस्केप करें। अब देखिए अब मैं इसकी बिलिंग कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आपको दिखाई भी दे रहा है, अगर आप ये देख पा रहे हो कि इसकी जो रेट की जो बिलिंग है वो बी में हो रही है। अब यहाँ पे मैं उसी आइटम को अगर एंटर करूंगा तो देखिए रेट बी में मैंने छह रुपए डाले हुए थे और छह रुपए के हिसाब से इनकी बिलिंग हो रही है। तो एक तो ये ऑप्शन है Partywise. अब इसमें भी मैं आपको दूसरी पार्टी पे करके दिखा देता हूँ। जैसे शर्मा ट्रेडर है, मैंने इस पे एफ थ्री किया, अदर डिटेल में गया और यहाँ पे इसका रेट मैंने सी रख दिया।
तो देखिए अब आपको प्रैक्टिकल और भी अच्छी तरीके से समझ आएगा। अब देखिए मैं इसकी बिलिंग कर रहा हूँ, सात रुपये में हो रही है, और अगर मैं बिलिंग करता हूँ ऐसे ट्रेडर की तो इसकी बिलिंग जो है रेट बी में हो रही है। ये देखिए छः रुपये में जो भी मैंने अमाउंट डाला हुआ है उस आइटम के अंदर। तो ये तो हो गया दोस्तों Partywise, कि आप Partywise सेट कर सकते हैं इसको। अब दूसरा है दोस्तों कि सिंगल पार्टी है और सिंगल पार्टी में ही आपको जो है मल्टीपल रेट्स डालने हैं कि कभी किसी आइटम का रेट ए देना है, कभी किसी का बी देना है, इस तरीके से। तो अगर आप दोस्तों ये चाहते हैं कि आइटम से पहले rate A, rate B, rate C का ऑप्शन आपसे पूछे, तो इसके लिए आप मास्टर में जाएंगे, Marg सेटअप, कंट्रोल रूम, और यहाँ पे आप टाइप करेंगे दोस्तों आस्क रेट। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया आस्क रेट और एंटर एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। और जैसे ही आप एंटर एंटर करके एक्सेप्ट करेंगे तो यहाँ पे पांचवा स्लैब आप जो देख पा रहे हैं, ये जो देख पा रहे हैं आप आस्क सेल्स रेट, यहाँ पे अभी जो हो रखा है दोस्तों, ये हो रखा है अभी एन, कि बाय डिफॉल्ट जो सिस्टम में है वही चले। अब देखिए मैं चाहता हूँ एंट्री कि हर आइटम पे मेरे से पूछे, तो मैंने यहाँ पे ई कर दिया। आपको यहाँ पे ई करना है और स्केप स्केप करके यस कर देना है। अब देखिए मैं यहाँ पे बिलिंग कर रहा हूँ, मैंने पार्टी का सिलेक्शन किया, रेट बी है इसका वैसे बाय डिफॉल्ट, और यहाँ पे भी देखिए बाय डिफॉल्ट। अब यहाँ पे एक ऑप्शन मिल गया आपको आइटम सेलेक्ट करने से पहले, ये जैसा कि आप देख पा रहे हैं आइटम सिलेक्शन से पहले। अब सपोज कि मुझे इसका सी रेट देना है तो मैंने एंटर किया, तो ये देखिए इसको अब ये सी रेट जा रहा है, और यहाँ पे ये हर बार ऑप्शन आएगा। तो मैं इस आइटम पे रेट सी चाहता हूँ और इस वाले आइटम पे बी चाहता हूँ। तो देखिए पार्टी कोई भी हो, अब मैं इस आइटम को एफ थ्री करके इस पे रेट भी मेंशन कर देता हूँ। जैसे ये छः का है तो दस में ए डाल देता हूँ, ग्यारह और बारह। अब देखिए दोस्तों जैसे मैं आइटम के सिलेक्शन से पहले यहाँ पे रेट का ऑप्शन आ रहा है, तो मेरे से पूछा जा रहा है रेट कौन सा देना चाहते हैं इसमें, तो मैंने बी कर दिया इस बार, क्योंकि जो अभी हमने आइटम में मॉडिफाई किया तो अब हमें प्रॉपर वे में समझ में आएगा। तो ये देखिए यहाँ इसका बिलिंग रेट बी हो रखा है क्योंकि हमने Partywise सेट कर रखा है, तो बाय डिफॉल्ट बी आएगा। लेकिन फिर भी आप चाहते हैं कि नहीं नहीं मैं इस आइटम का सी चाहता हूँ या इस आइटम का बी चाहता हूँ, तो ये आइटम के लेवल पे रेट ए और रेट बी और रेट सी है, हमने पार्टी के लेवल पे तो लगा लिया। अब दोस्तों इसमें एक ऑप्शन और भी है कि आप बिल के लेवल पे लगाना चाहते हैं कि जैसे ही बिल बने तो सॉफ्टवेयर आपसे पूछे कि कौन सा रेट आप इन्हें देना चाहते हैं। तो दोबारा से हम मास्टर में जाते हैं, Marg सेटअप, कंट्रोल रूम और सर्च इन ऑल पे हम टाइप करते हैं आस्क रेट, दोबारा से वही, उसके बाद एक्सेप्ट करेंगे। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे ऑप्शन देखना होगा। तो दोस्तों इसके लिए भी जो है हम आस्क रेट जो पांचवें स्लैब की लाइन है जिससे हमने पहले ई किया था, ये जो आप देख पा रहे हैं, अब इसी के लेवल पे हम जो है दोस्तों वाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए जो वाई है वो Billwise है, मतलब बिल में वो पहले पूछेगा बिलिंग करने से पहले, तो हम इसको वाई कर लेते हैं और उसके बाद स्केप स्केप करके आप इसे यस करें।
अब देखिए जैसे हम बिल करेंगे एंटर, और जो भी पार्टी का सिलेक्शन हमने किया, अब ये देखिए ये हमसे बिल पे पूछ रहा है कि आपको कौन सा रेट देना है। तो मैंने यहाँ पे डिसाइड किया कि मेरे को सी देना है और एंटर किया। और एंटर करने के बाद अब जो इसके रेट्स हैं, यहाँ पे सी जो रेट है इसका वो जा रहा है। अब देखिए और कहीं भी रेट की मुझसे नहीं पूछ रहा, सी के लेवल पे ही जो भी रेट्स होंगे वो जा रहे हैं। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि पार्टी का फिक्स नहीं होता, कभी हम ए दे देते हैं कभी बी दे देते हैं। तो इस तरीके से Billwise लगा सकते हैं कि जैसे ही आप बिलिंग करेंगे तो ऑटोमेटिक उसका रेट जो है आपको पॉपअप हो जाएगा। तो आप आइटम के टाइम पे करा सकते हैं, पार्टी के अंदर फिक्स कर सकते हैं, आप बिल के टाइम पे पॉपअप करा सकते हैं कि कौन सा रेट आपको देना है। अगर दोस्तों फिर भी आपको कोई क्वेश्चन है इस रेट से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो ताकि आपको मिलती रहे। अगर सॉफ्टवेयर बाय करना है या services चाहिए तो आप हमारे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।